नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। अंग्रेजों की गुलामी से आजादी के लिए लड़ रहे भारत को क्रांतिकारी धार देने वाले नेता भगत सिंह का आज 114वां जन्मदिन है। भगत सिंह का जन्मदिन 27-28 सितंबर को पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में मनाया जाता है संघर्षों के साथ। और आज भारत में देश का अन्नदाता उनका जन्मदिन मना रहा है सड़कों पर। तूफानों से खेलूंगा मैं, गिरदाबों को झेलूंगा, लबे दरिया मुझे डर डर के मर जाना नहीं आता। साथ ही साथ यह भी कहा भगत सिंह ने, क्रांति की तलवार विचारों की शान पर तेज होती है। तमाम अलग-अलग मोर्चों पर सक्रिय भगत सिंह किस तरह से आज याद किए जाते हैं, किस तरह से याद किए जा रहे हैं और लगातार आंदोलनों में प्रासंगिक बने हुए हैं, इसकी धार आज पूरे देश में किसानों द्वारा कॉल किए गए भारत बंद में देखने को मिली। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। जी हां, हम बात कर रहे हैं आज भारत बंद की। देश भर के अलग-अलग किसान संगठनों ने आज यानी 27 सितंबर को पूरे देश में भारत बंद का आह्वान किया था। किसानों का साफ-साफ कहना है और उसे वे अलग-अलग उदाहरणों से प्रमाणित भी करते आए हैं कि जो तीन कृषि कानून मोदी सरकार ने पारित किए हैं, दरअसल वह भारत की खेती को कॉरपोरेट के हवाले करने की साजिश का हिस्सा हैं। और हम जानते हैं कि पिछले 300 दिनों से 26 नवंबर से 26-27 नवंबर से किसान मोर्चे पर बैठे हैं। इससे पहले वे अपने राज्यों पर बैठे हुए थे और आज देखिए जिस तरह का ये आह्वान किया गया और उसका असर हमें देश के अलग-अलग हिस्सों में दिखाई दिया, उससे साफ है कि किसानों के भीतर गुस्सा बढ़ रहा है और किसानों के पक्ष में बड़ी तादाद में लोग उतरे हुए हैं। आज भारत बंद इसलिए भी ऐतिहासिक है क्योंकि इस भारत बंद को समर्थन देना हर एक राजनीतिक दल के लिए जरूरी हो गया। सिर्फ भाजपा या उसके समर्थक दलों को छोड़ दिया जाए तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, तमाम राजनीतिक दलों ने भारत बंद का समर्थन किया है। यहाँ तक कि वे दल भी जिन्हें भाजपा अपने साथ मान रही है, उन्हें भी मजबूरन सामने आकर देश के अन्नदाता के साथ खड़ा होना पड़ा है। हमें दिखाई दिया कि किस तरह से तमाम हाईवेज पर, तमाम बड़े-बड़े रास्तों को किसानों ने जाम किया और साथ ही साथ बहुत सीधी-सीधी अपील की उनका कहना है, उन्होंने अपील की भारतीय नागरिकों से। उन्होंने कहा कि हमें पता है इस भारत बंद से आपको तकलीफ होने वाली है, लेकिन आप यह भी सोचिए कि हम भी बहुत तकलीफ में हैं। देश का अन्नदाता बहुत तकलीफ में है, देश का लोकतंत्र बहुत तकलीफ में है। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि हमारे शांतिपूर्ण भारत बंद को आप समर्थन दें। और ऐसा दिखाई भी दिया कि गांव देहात के लोग, शहरों के लोग, मजदूर उनके समर्थन में बाहर आए, समर्थन में बैठे। और कम से कम ये तस्वीरें और ये वीडियो एक बात को प्रमाणित कर रहे हैं कि किसान पीछे हटने वाला नहीं है।
किसानों ने ललकारा है, किसानों ने ललकारा है, आवाज दो, आवाज दो, भारतीय किसान यूनियन जिंदाबाद।
नमस्कार, मैं अवीक शाह जय Kisan Andolan के अध्यक्ष बोल रहा हूं। इस वक्त मैं कलकत्ता की मौलाली चौराहे पर खड़ा हूं। जुलूस की तैयारी हो चुकी है। सैकड़ों महिलाएं, कार्यकर्ता सभी संगठनों के यहाँ आके पहुँचे हैं और ये जुलूस हम एस एन बनर्जी रोड से लेकर धर्मतल्ला, जो कलकत्ता की केंद्र मतलब सेंटर ऑफ टाउन मान के चलते हैं, वहाँ पहुँचेंगे। वहाँ हम रास्ता रोकेंगे, बैठेंगे, धरना प्रदर्शन करेंगे। फिर उस जुलूस को लेके हम लेनिन सरनी से वापस यही मौलाली सियालदा स्टेशन के पास पहुँचेंगे। जैसे कि आपको दिख ही रहा है, बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए हैं। ये शहर है, यहाँ हम ये दावा नहीं कर रहे हैं कि किसान आके पहुँचा है। किसान तो अपने गांव में, अपनी तहसील में, अपनी ब्लॉकों में धरना प्रदर्शन और रास्ता बंद करके बैठे हैं।
जिस तरह की खबरें दिखाई दे रही हैं, आप तक पहुंची होंगी कि इतना बड़ा जाम लगा, लोग बहुत परेशान हुए। ये तमाम पत्रकार या मीडिया घराने यह बताने को तैयार नहीं हैं कि इसकी असली वजह क्या है, इसके पीछे जिम्मेदार कौन लोग हैं, क्यों नहीं आखिर मोदी सरकार सुन रही है। सबसे बड़ी और दिलचस्प बात यह है कि इस समय, जिस समय भारतीय मीडिया विदेश यात्रा से भारत वापस आए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्तुतिगान कर रहा है, यह बता रहा है कि उनके अंदर कितनी ज़बरदस्त एनर्जी है। वह यात्रा करने के बाद किस तरह से पहुंचते हैं सेंट्रल विस्ता में जो निर्माण चल रहा है, दिल्ली को नए ढंग से जो बनाई जा रही है, राजधानी को सजाने का काम चल रहा है, उजाड़ने का काम चल रहा है, उसका मुआयना करने किस तरह से देश के प्रधानमंत्री पहुंचते हैं। इसके लिए जो पीआर एजेंसी में तब्दील हुआ मीडिया है, वह एक तरह का ट्वीट करता है और यह पहली बार नहीं हुआ है और निश्चित तौर पर यह आखिरी बार नहीं हुआ है। यानी यह सिलसिला पूरी बेशर्मी से मीडिया को पीआर एजेंसी में तब्दील करने का जो उपक्रम चल रहा है, वह एक तरफ एक सरकारी आयोजन का स्तुतिगान करता है, उसके पक्ष में खड़ा होता है, लगातार खबरें देता है, और वहीं दूसरी तरफ जब लाखों की तादाद में किसान सड़कों पर आते हैं, उतरते हैं, उसे अपने प्राइम टाइम में जगह देने को यह मीडिया तैयार नहीं होता है। हमने जानबूझकर आपसे प्रधानमंत्री के फोटोशूट या उसके बाद ट्विटर पे जो एक तरह सा कॉपी पेस्ट वाला कैंपेन चला, उसकी बात ज़्यादा नहीं की। इसकी बहुत ठोस वजह है कि इस पे बात करने के लिए बहुत से लोग हैं, लेकिन हमारा असली एजेंडा यह बताना है कि किस तरह से जिस समय ये चीज़ें आपके सामने आ रही हैं, देश का जो आम भारतीय नागरिक है वह किन समस्याओं से जूझ रहा है। यहाँ पर सिर्फ भारत बंद ही नहीं, भारत बंद के पीछे की जो लंबी तैयारी है, हमने देखा किस तरह से पंचायतें हो रही हैं, किसान पंचायतें हो रही हैं, बड़े पैमाने पर लोग जुट रहे हैं और सीधे-सीधे टक्कर ले रहे हैं, चाहे केंद्र में नरेंद्र मोदी की सरकार हो उनसे या उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार हो उससे। और इसका असर पड़ा है, इसका असर कम से कम इतना तो पड़ा है कि गन्ने पर कुछ रुपए बढ़ाए गए हैं। आपको दिखाई देगा कि इतना जब पूरा का पूरा किसान बेल्ट, किसान, किसान की पूरी की पूरी जमीन इतने गुस्से में है, उस समय बहुत मजबूरी में 5 सालों में 25 से 35 रुपए बढ़ाने पर तैयार होती है सरकार। लगातार दूसरे ढंग के बयान सरकारों के किसानों के बारे में आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों या योगी आदित्यनाथ, ये बहुत सहज सरल उपलब्ध हैं। लेकिन हमने देखा कि तकरीबन एक साल से अधिक समय बीत गया किसानों को इनकी कृषि कानूनों के खिलाफ जमीन पर उतरे हुए, लेकिन अभी तक कोई ठोस पहल इन नेताओं के जरिए नहीं हुई, न जानने की जरूरत हुई कि आखिर वे क्यों सड़कों पर उतरे हुए हैं।
किसानों के भारत बंद के संदर्भ में यह फोटो, यह वीडियो भी देखना और याद रखना ज़रूरी है कि जिस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका में थे यूएन मीटिंग के लिए, उस समय वहाँ पर भी भारतीय किसानों के पक्ष में बहुत बड़ी संख्या में लोग एकजुट हुए थे। वहाँ पर भी किसानों के पक्ष में मोदी सरकार से यह मांग की गई थी कि इन तीन कृषि कानूनों को वह वापस लें। सोशल मीडिया से लेकर हर जगह एक ही तरह का अभियान बीजेपी IT cell सहित बाकी लोग चला रहे हैं। हर जगह एक कैंपेन चलाई जा रही है कि मेरा भारत खुला हुआ है, और इसमें सबसे दिलचस्प नज़ारा ये देखने को मिला कि जो फोटो ट्वीट किए गए अलग-अलग शहरों के नाम पर एक ही गली को ट्वीट किया गया जिसे खुला बताया जा रहा है।
जब हम बात कर रहे हैं मीडिया की, मीडिया सिर्फ अवधारणा बनाने का ही काम नहीं कर रहा, मीडिया नफरत फैलाने में भी किस तरह से लगा हुआ है और उसमें बहुत से पत्रकार, बहुत से फोटो जर्नलिस्ट को किस तरह से उन्होंने अपराधी में तब्दील कर दिया है, इसकी मिसाल हमें असम में दिखाई दी। घटना असम की राजधानी गुवाहाटी से करीब 60 किलोमीटर दूर की है, सिपझार की है, जहां पर तथाकथित तौर पर कुछ लोगों को बेदखल किया जा रहा था। ये तमाम लोग मियाँ मुसलमान हैं, जिनके बारे में खबरें हैं, प्रमाण हैं कि तकरीबन 50 साल से अधिक समय से वहां बसे हुए हैं। सब कुछ होता है, कैमरे में कैद होता है और सामने आता है कि किस तरह से इस अभियान के दौरान एक भारतीय नागरिक के ऊपर हमला बोला जाता है। वह डंडी लेकर दौड़ता है अपनी ज़मीन को बचाने के लिए, उसे गोली मारी जाती है। गोली मारना पुलिस पूरा का पूरा जो महकमा है वह करता है, लेकिन उसके बाद जो होता है वह दिल दहलाने वाला है। इस पूरे अभियान में यह भारतीय नागरिक तो मारा ही जाता है, लेकिन किस तरह से मीडिया को एक हिंसा के ऑब्जेक्ट में तब्दील कर दिया गया, इसका प्रमाण भी इस घटना से देश और दुनिया के सामने आया। सारी दुनिया ने देखा कि किस तरह से बिजॉय शंकर बनिया नाम का एक फोटो जर्नलिस्ट उस लाश के ऊपर कूदता है और देश की सारी पत्रकारिता को और इंसानियत को शर्मसार करता है। इस घटना का जिक्र बहुत लंबे समय तक आपको और हमें करना जरूरी है, क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि हमें किसी भी सूरत में हत्यारा नहीं बनना, न हत्या के पक्ष में खड़ा होना है। एक तरफ देश में किसान Bharat Bandh का नारा देते हैं, तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए अपने आंदोलन को तेज करते हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ अहम घटनाएं भी होती हैं। मिसाल के तौर पे देश के प्रधान न्यायाधीश chief justice of India N V Ramana ने जो कहा वह बहुत काबिले गौर है। उन्होंने कहा कि न्यायपालिका में 50% महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि यह उनका हक है, खैरात नहीं। और उन्होंने महिलाओं से आह्वान किया कि इसे लेकर वे जम के हल्ला गुल्ला करें और संघर्ष करें। उन्होंने साफ तौर पे बताया कि जब तक इस अधिकार के लिए लड़ाई नहीं होगी, संघर्ष नहीं होगा, तब तक यह मांग पूरी नहीं हो पाएगी। और इसी क्रम में हमें याद आती है भारत की बहुत ही दिल अजीज, जीवंत मानवाधिकार कार्यकर्ता, फेमिनिस्ट Kamla Bhasin की, जिन्हें हमने अभी हाल में ही खोया है।
वह जिस तरह का जीवन जी के गई, जिस तरह की मिसाल हमारे सामने उन्होंने पेश की, शायद वह आने वाली पीढ़ियों के लिए भी लाजवाब मिसाल है। उन्होंने सिर्फ महिला अधिकारों के लिए बात नहीं की, उन्होंने पितृसत्ता से पुरुष को आज़ाद करने की बात कही। उन्होंने कहा जितना महिलाओं के ऊपर पैट्रियार्की या पितृसत्ता का दबाव है, जितना दमन है, उससे कम पुरुष उसका गुलाम नहीं है और उसकी वजह से पुरुष इंसान के तौर पर नहीं, हैवान के तौर पर काम करता है। यहाँ पर Kamla Bhasin को याद करते हुए उनकी जो कविता है आज़ादी, उसकी कुछ पंक्तियाँ आपके सामने मैं पढ़ूंगी। और निश्चित तौर पर किसी भी तरह की गुलामी हो, किसी भी तरह की जंजीरें हों, उनसे आज़ादी पाने का जो हौसला है वह हमारा बुलंद रहेगा। हम छीन के लेंगे आज़ादी, है हक हमारा आज़ादी, जान से प्यारी आज़ादी, फांसीवाद से आज़ादी, पूंजीवाद से आज़ादी, सामंतवाद से आज़ादी, प्यारी प्यारी आज़ादी, आज़ादी। शुक्रिया।